अदिला जी जब भी हम चर्चा करते हैं आपके साथ भी कई बार चर्चा हुई होगी कि 2024 में बीजेपी बनाम विपक्ष कौन होगा एक जुटता को लेकर लेकिन अभी तो देश में आहलात बीजेपी ने इस तरह से पैदा कर दी हैं जो कॉंग्रेस और विपक्षी दल आरोप लगा रहे हैं कि अब मोधी बनाम नितीश नहीं होगा मोधी बनाम केज़िवाल नहीं होगा अब मोधी बनाम मोधी होगा सिर्फ एक ही पार्टी रहेगी एक ही चीज़ चलेगी यह तमाम आरोप आप पे लग रहे हैं आपने इस देश में जो सबसे बड़े निता थे विपक्ष के कॉंग्रेस के उनको इसीड़ा जेल भेज़ दिया यह सिधे सिधे आरोप आप पर मेरी सब को राम राम और यह पूरा ड्रामा नौटन की में कॉंग्रेस पार्टी की देख रही हूं और प्रवक्ता बनकर सुरेंदर जी भी उसका मुकदमा लड़ रहे हैं सत्या ग्रह करेंशा सत्या ग्रह का असली अर्थ भी इनको नहीं पता हो और जो नाटक नौटक की भावनाओं के साथ खीर करते हैं हध्याओं पे खूल करते हैं अबी राजनीती करते हैं और फिर अपने आप को शहीं कहलवाते हैं तो सीधी सी वादे से अगर आप सोच रहे करकर बाप को आप बन जाएंगे तो जरूरी है अपने जहन में बाप को जिन्दा रखना सत्या करने से महात्मा नहीं बन जाएंगे तो अपने राहुल गांधी जी को बता जाएंगे यह आज के कलिवी गांधी तो बिल्कुल गलक तैमी में बैठे हुए हैं तो जिस एरोगेंस के साथ अहंकार के साथ वो उत्तर गए रहे हैं कि मुझे बहुत जादा ताचुब नहीं ह क्योंकि शादुन को इस परकार पीडिंग की गई उनने पताया गया है कि साथ आप पॉलिटिकल उपोजिशन पे जो बैठे हुए हैं लीडर्स सबसे ज्यादा पॉपुलर आज की तारे किनाप हो गया हैं और आप इसी तरीकी से कटे जाए आप जुकिएगा नहीं तावर अरश्ट्रा में पूरे भरत में क्या रियक्शन हो रहा जब सावर्कर जी को यह गालिया सुनाते हैं तो रवी जी सीधी सिवाथ है आहंकार में तो कीनों गए बलबुत्री और बंच ना मानो तो देख लो और रामण और कंस तो यहां कंस अनिला जी ठीक है आपने कॉंग् बीजेपी इस मुद्धे को लेकर क्या उबीजी कार्ड नहीं खेल रही है तो थे सयासत नहीं कर अजे यह कर रहे हैं, यह भारती जंता पार्टी को निशाने पर ले रहे हैं, हमारे नेता को निशाने पर ले रहे हैं, तो हम इंके आर्ती उतारेंगे, यह हमारे गाल पर एक चाटा मारेंगे, तो हम खीच कर दो चाटे मारेंगे इनके गाल पर, वीसी का अपमान किया है, नेरंतर यह लोग अपमान करते रहते हैं. अदेश के परदान मिंत्री के विशे में तो क्या क्या शब्दों का प्रियोग किया? हम तो नहीं कोट कचेरी ना. पर आप पुरी-पुरी कम्यूनिटी को बदनाम कर देंगे, पुरी कम्यूनिटी को आप चोर कह देंगा, फिर सोचते हैं आपके आर्ती उतारी जाएगी. अब शहजादे, नवाबजादे कुछ भी होंगे कॉंगर्स पार्टी के लिए. और एक चीज़ और अभी जी, बिल्कुल ठोक के एक बात कह रही हूं, आप देख लीजेगा. ये जो बैठी हुई है न, फॉच जो दिखाई दे रही है इन ही में से एक के लिए राहुल गांदी बोलेंगे, यूटूब रूटस के साजिश है, राहुल गांदी की और साजिश करने वाले ये कॉंग्रिस पार्टी वाले ही हैं. या वो करनाटका कर जुनाओ वो या आने वाले और चुनाओं में किया. लेकिन अनिला जी अगर य बयान किसी एक पार्टी से नहीं आते हैं. हर दिन आप नेताओं के भाशन सुन लिजे. और अगर आप एक-एक लाइन को नोट करेंगे, तो देश के आदे नेता जेल में चले जाएंगे. यह वही राहुल गांदी है जिनको पूरे बीजेपी के नेता पप्पू कहते थे. क्या वो मानहानी नहीं होती है. कल अमित्शाय परसो मैंने अमित्शाय का एक भाशन सुना, वो सीधा अरोप लगा रहे हैं कि कमलात भरष्टा चारी है, कैस लाइन पर मानहानी नहीं हो जाती. तो राजनिति में इस तरह के बयान तो आते हैं. अगर क्या आप राजनितिक बयानों के तहट तमाम देश के जैले निताओं से भर देनी चाहिए यही तो सवाल उठा रहे हैं बीजेपी पे कि राजनेते एक बयान अगर बीजेपी के निता दे रहे हैं तो कुछ नहीं हो रहा है उनके सयोगियां कुछ नहीं हो रहा है विपक्षी अगर एक लाइन भी वोल रहे हैं तो सीदाइंको जेल में अधिके ऐसा है हमेश्य समंधान को हवादें इसी हवाले को देते हुए मैं यह कहती हम कि ग्रतर हमारे है अगर मैं आप इस चीज से लिए अधिकार भी इदिया हुआ है कि आप आप जाकर ऑड किशैरी का भी कि ए देश का समविधान तो यह कहता है ना कि इस देश का आनून इस देश का कानून हरेक में तार पे हरेक व्यक्ति पर समान लगेगा अब यह प्रतिक अब धौर करें जो एक्शन हो रहा है वोसर एक पार्टी एक विपक्षि की इन ही लोगों पे mise तो सम्विधान में ये निश्पक्षता कहां से आएगी है हम यह क्या रहें हम इस तरह के बयान बीजेपी कि कितने नेताओं के बयान सुन लिजे आप लोग सावा में बयान दिया गया शुर्पनेखा को लेकर कहीं ऐसे बयान दिये गए तो कहने कारवाई एक तरफा क्यों हो रही है फिर सम्विधान किस तरह से कहेंगा सम्विधान कि तो परिवाश्य नहीं थी कि जो सरकार में आएगा उस पे कारवाई नहीं होगी विपक्ष में आई उस पर कारवाई हो जाएगी जवाब पूरा प्यूक्ती तक पूरा भाशन मझे सुना दिया। पर नेता गलती करते हैं उसकी साफ सफाई पोचा हम लगाएंगे क्या लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे हैं यूज़ 24